गुड मॉनिंग भाई सारे भाई होगो मैं विकी खत्री करता हूँ आपका भाई बहुत बहुत स्वागत आज फिर से नए ब्लोग में जैसा कि कल मैंने बताई दिया था आज अपनी फिर से रोग तक के लिए अभी चार बजे है उसका तो पिक अप है आठ बजे जनक पूरे है यारी तो उतने का टाइम होई रहा है तो भाई आज फिर से चलते हैं रोग तक खर्चे वर्चे टोल डालतों सब्स आपको पता है पर मेरा काम तो भाई जो भी काम में रोज करता हूँ वो आप तक पहुंचाना और जो नए बाइस लाइन में आते हैं उन तक उतने तो चलो भाई बुकिंग के पिकप के खड़ा हो एयरफोर्ट के लिए बुकिंग आई हुई है ओल अपे तो जैसे ही पैसे जराते लेगे निकलेगे और कौन कौन सी कारवाई हो है हर चीज के बारे में आपको होता रहेगा अपडेट तो देखते हैं दो बुकिंग होंगे चीज के बुकिंग होंगी चितना भी काम होगा आपको तो बता चली जाने है फिर उसके बाद मिलेंगे आठ बजे जनक पूरी तो बने रहना हम लोग में आखिर तक प्रवाइब देख ली पूरी रात का खाऊंगे तर्मिनल 3 चारसो अड़ सट रवे का बिल और मुझे क्या मिला है तो आपको बताओं को बाद में अब एक बार यहां से निकल जाते हैं भाई अगली बुकिंग आ गई है दिल्ली केंट से माल्चा तीन मिनिट का दिखा रहे हैं पिक अप लोकेशन पहुंशता हूं भाई और वार्निंग से गुड़ मुझे बॉर्ट वर्न माई तो बाई ड्रोप हो गया है माल्चा देली केंट से जो बुकिंग आए थी की 200 वेगा बिल 141 रुपे मुझे दिये हैं और 4.5 किलोमेटर की टोटल बुकिंग थी इससे पहली वारी जो बुकिंग थी पटेल नगर से एरपोर्ट के लिए 20 किलोमेटर की राइट चारसो बहतर रुपे का बिल और मुझे दिया 310 रुपे तो बाई ये दो बुकिंग होई है छे बज गए है और आठ बज़े का पेकाप है अपना देखते हैं कोई और बुकिंग हो पाती है नहीं अभी निकलते हैं इसेरिया से क्योंकि यहां पे बाई सुबह सब आते हैं क्यों चाथते नहीं है यह है अगली बुकिंग आ गई है चाने के फूरी भाग के लिए असरु का होटल चाने के फूरी से करोल वैग कई दिनों के बाद वाइवर में आज बुकिंग उठाई है लोग इन होते ही बुकिंग आ गई करोलबाग के लिए है कि पहुंचते हैं भाई पेक अप लोकेशन पर चलते हैं करोलबाग छे बज़ के तस मिनिट हो गई है अशोका होटल दिल्ली करोलबाग कर दिया करोलबाग कर दिया करोलबाग में गाड़ी साफ हो रही है और इसके बाद सीधा जनकपुरी जहां से अबना रोध तक का पिकप वहां पहुंचेंगे तो तीन बुकिंग हुई भाई आज 600 रुपे का काम हुआ और 600 में मेरी सी एंजी निमड़ जाएगी आज उत्तक आने जानेगी और जो रुत्तक वाली ब्यूटी हो पूरा बच जाएगा तो मिलेंगे अभी जनकपुरी पहुंचके बाई आड़ वजगे 15 मिनिट हो गए हैं और मैं पहुंच लिया हूं पिकप लोकेशन पर गलियों में ताब बोल दिया भाई पैसेंजर को अभी पिकप तो कर लेता हूं सुबह सुबह इवनिंग में ड्रोप नहीं हो पाएगा यहां पर बाहर ही उत्रो ऐसे क्या करो यहां ना करो सब के लिएर कट बता दिया गया है तो चलो वागे हैं तो रेट कर रहे हैं आट बुजे का टाइम दा पंद्रा से 20 मिनिट लेट हो चुके हैं बाग की देखों कब आते तो निकलते हैं रोफ तक हैं खुलो खुलो कि अ कि मॉनिंग मैं कि दन्यवाद जी कि सामको पर वही मदे डेरी पर चोड़ू हो बार जी इसी गलियों मैं तुमें बढ़ा ही नहीं कदे जिसाई जी चिवे आसा ने जो स्कूल की वैन वालों का अंगा माज आदा है ना जी जो वैन वाले नहीं है वो ना रुपते कि आप का रहते हैं मैं पटेल नगा रहता हूं जी यहीं दिल्ली में कि इवनिंग में कितने बज़े वापसी आपकी फिर भी काईड़ी आस ना रहते हैं तीन बज़े गास प्रास आमें ज्यादा तर्जी इसा टाइम लाएगा हां से आने हैं हम इस टाइम आंगे दो फेर में नहीं मैं कल भी था महीं पर तो दो डाई गंटे लगते हैं और अभी मॉनिंग में अभी 1.4 कोने दो गंटे लगेंगे पाई हो गया वापसी दिल ली जाने का टाइम पांच बज़ के पंदरा मिनिट हो गए हैं और अब आया है पैसेंजर का कोल दिल्ली के लिए वापसी तो बज़ चलते हैं दिल्ली देखो दो गंटे तो कम से कम साइद लग जाएंगे डाबडी के आसपास जाना है मेरे को जो पैसेंजर सुबह लेकिया था गलियों का बबाल था जिसमें मगर पहले बता दिया था पैसेंजर को जी गली में गाड़ी नी जाएगी बाहर ही छो तो पूरी रात काम कर लो पर मैं करूंगा नी अब इनको ड्रोब करके सिद्धा गर क्योंकि आज का जो पना काम था जो टार्गेट था वो कंप्लीट हो जाएगा इसके एंड उती ही करेंगे बाद दिल्ली पहुंचके बढ़े रोब लोग में आखिर तक और खैस्टे रह कर दो का के बड़ाई ब एकाद वोग टार्गेट को पड़े बखिए कुछ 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 क्योंकि अबहु क्योंकि म्जड़ों कुछ कुछ कँछ बुकिंग के एंड साथ बज़ के पंदरा मिनिट पे डाबडी सागरपूर ड्रोप कर दिया पैसेंजर को और मैं पहुंच गाऊं साधिपूर अभी तो पूने आठ के असपास हो गया मगर सवा साथ मुझे मेरा ड्रोप हो गया था और भाई आज जो जो बुकिंग थी सब आप कुछ पताई है तीन बुकिंग शुबे क्या था दो ओला में एक उबर में 620 रुपे का काम किया था सुबे और यह 3000 रुपे की यह वाली बुकिंग थी तो टोटल 3600 रुपे का काम आज भाई होता है जिसमें से यह मान के चलो 190 किलोमेटर मेरी गाड़ी चली है जिसमें से 120 और 140 किलोमेटर चली है मेरी रोत्तक वाली ड्यूटी में और बाकी जो भी 40-50 किलोमेटर चली थी वह चली थे वाई सुबे लोकल में 600 रुपे आसपास की सीजी 600 यहां तो 700 लगी होगी और एक टोल 210 आना जाना सोर पे अरियाना टैक्स और सोर टोटल यह खर्चे होते हैं और इसमें मार्जन आप देख लो कितना बने हैं तो इस तरीके से आज कल काम हो रहा है कि सुब पांचार गंटे ओला उबर में चला रहा हूं और फिर एक आउट सेशन जूटी कर रहा हूं और बाई बताओ यार कैसा काम है कमेंट आज कर बहु कि नारा खतम हुया है है जहां मेरे इसाब से कोई क्याया नहीं है ci आप अपने बारे में बता управ के स्था नहीं हो थारा है कि काम कम है टो कण को ज्यादा भी हुने वाला जबर दस्दिन आने वाले तो आज का वीडिए content एंड कर रहा हूं दो दिन हो गया है लगाता रोट तक के एक कल भी रोट गया था और आज भी रोट गया था देखू कल कहां का बुलाव आता है कहां जाये जाएगा तो अभी तो एंड कर रहे हैं बिलेंगे कल अपने भाई विक्की खतरी को देदो इजाज़त सारे बाइया